क्या आपको भी kfc chicken खाना बहुत पसंद है? मेरी तरह मुझे तो बहुत पसंद है फ्रेंड्स। अगर आपको भी अच्छा लगता है तो ये वीडियो आपके लिए देखिए, इसमें कितनी अच्छे क्रम्स है, इसमें मैं बहुत सारी टिप्स बताऊंगी और बताऊंगी स्पेशल जो मसाला आता है ना वो हम घर पे कैसे रेडी करेंगे। ये देख रहे हैं ना, और क्रम्स इतने अच्छे आएंगे, उससे रिलेटेड बहुत सारी टिप्स बताऊंगी। और ये स्पेशल मसाला जो kfc में यूज़ किया जाता है, kfc का तो होगा नहीं, लेकिन हमारा होममेड मसाला जो है, जो उसके ऊपर डालेंगे तो चार चांद लग जाएगा, उसके अंदर भी डालेंगे तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ट्रस्ट मी गाइस, बहुत ही अच्छा बना था, आप यहाँ पे देख ही सकते थे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते, एंड तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो यहाँ पे देखिए मैंने बोनलेस chicken लिया है, देखिए बिल्कुल भी बोन्स नहीं है इसमें, और इसे हम पतले पतले स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे और बिल्कुल तिरछा कट करेंगे, ठीक है। लंबा लंबा सीधा कट नहीं करना है, तिरछा कट करना है। तो इसी तरह से कट करना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। आप पतला काटिए या मोटा काटिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है बिल्कुल भी आपको किस तरह से खाना है। ये हर एंगल में अच्छा बन करके रेडी होगा फ्रेंड्स। और एक और बात फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड मेरे पास एक और रेसिपी है, और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो मैं आगे भी दूसरी रेसिपी आपसे शेयर करूंगी इंशाअल्लाह ताला। और यहाँ पे देखिए पीसेस जब कट कर लेंगे ना, तो मेरे पास दो विंग्स भी थे chicken के, तो मैंने उसे भी ऐड कर दिया था, और विंग्स का भी टेस्ट बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था। और अब हम इसे थोड़ा मैरिनेट कर लेंगे, तो बहुत ही कम चीज़ों से यहाँ पे मैरिनेट करेंगे। तो एक टीस्पून से थोड़ा सा कम यहाँ पे नमक डाला है, तो नमक आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है, और एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, ठीक है, एक टीस्पून लिया है। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे वही सीक्रेट मसाला जो मैं आपको आगे एंड में बताऊंगी। ये बहुत ही सीक्रेट है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा जो मैंने बना करके रेडी किया है यहाँ पे। तो यहाँ पे दो टीस्पून मैंने डाला है, ठीक है, भर भर के। उसके बाद ये चीज़ जो है ना आपके chicken के अकॉर्डिंग आपको डालना है, जितना आपका chicken रहेगा उस हिसाब से नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट और ये मसाला आप ऐड कीजिए। एक बार बना करके ये मसाला रख लीजिए, उसके बाद तो आप कई बार बनाते रहो बनाते रहो, ये मसाला चलता रहेगा, ठीक है। और ये chicken की क्वांटिटी साढ़े तीन से चार सौ ग्राम के लगभग में होगा फ्रेंड्स, मुझे अच्छे से उतना नहीं पता है। तो इसे अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। और यहाँ पे ये विनेगर ज़रूर से डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा अंदर से जूसी और टेंडर होगा आपका chicken. तो यहाँ पे देखिए दो टेबल स्पून यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है और उसे मिक्स करके एक घंटे दो घंटे के लिए रेस्ट पे रख देंगे। लेकिन पता है यहाँ पे फ्रेंड्स ये चीज़ ना मैं इवनिंग में बना रही थी, तो मैंने मैरिनेट करके रख दिया था, लेकिन मुझे किसी काम से किसी काम से का नाजिद को इंजेक्शन दिलाने जाना पड़ा था बिल्कुल इमरजेंसी में, क्योंकि बिल्ली ने नाजिद के हाथों में पंजा मार दिया था। बिल्ली की कोई भी गलती नहीं थी फ्रेंड्स, नाजिद की गलती थी, क्योंकि वो उसे बहुत ज़ोर ज़ोर से टाइटली उसे पकड़ रहा था, इसलिए वो अपने बचाव के कारण में वो छटपटाई और वो उसका पंजा जाके नाजिद के हाथों में लग गया। बस थोड़ा सा ब्लड आने लगा।
इसी वजह से हमने डॉक्टर से भी रिकमेंड किया तो उन्होंने कहा कि इंजेक्शन लगेगा। तो जब इंजेक्शन दिलाने के लिए गए तो उन्होंने कहा कि चार डोज लगेगा। चार में से तीन डोज तो इसका कंप्लीट हो चुका है, बस एक डोज बाकी है जो चार नवंबर को लगेगा लास्ट। और ये रेसिपी भी मैं बहुत लेट डाल रही हूँ क्योंकि मैं भूल गई थी फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए उसके अगले दिन मैं यहाँ पे बना करके रेडी कर रही थी तो थोड़ा सा पानी रिलीज़ हुआ है जो हम इसे डिस्कार्ड कर देंगे। एक बात और फ्रेंड्स, इसे दो घंटे तक ही मैरिनेट कीजिएगा क्योंकि इसमें जो हमने अनियन पाउडर डाला था ना तो उसी वजह से थोड़ा सा अनियन की स्मेल हल्की सी आ रही थी, ज़्यादा नहीं आ रहा था, बहुत अच्छा टेस्ट था लेकिन इसी वजह से वो कवर हो गया, इसलिए दो घंटे तक ही लास्ट मैरिनेट कीजिएगा। और यहाँ पे मैंने मैदा जो लिया है ना, उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, बिल्कुल हाफ टी स्पून के लगभग में, और मैदा थोड़ा अच्छी क्वांटिटी में लीजिएगा ताकि आपको उसे क्रम करने में आसानी हो और बहुत अच्छे से वो क्रम हो जाए, ठीक है। और आप सोच रहे हो कि हमने अनियन का पाउडर कब डाला कब डाला, तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए फ्रेंड्स। आगे जो मैं मसाला बनाने का प्रोसेस बताऊंगी ना, उसमें ही अनियन का पाउडर ऐड था, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट मसाला है, उससे ही एक्स्ट्रा फ्लेवर एक्स्ट्रा टेस्ट आएगा। तो आगे एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप चाहे तो वीडियो को फास्ट करके भी देख सकते हैं, लेकिन एंड तक ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दूसरे बाउल में मैंने एकदम चिल्ड वाटर, बिल्कुल ठंडा पानी लिया है और फिर उसमें बर्फ़ भी ऐड कर दिया है। इसकी बहुत ज़रूरत है हमें, उसी से हमें क्रम बनाने में बहुत हेल्प होगा। और यहाँ पे एक एक पीस हम ऐड कर लेंगे, ज़्यादा पीस नहीं लेंगे, चार से पाँच पीस लेंगे, जितना हम उसे हैंडल कर सके उतना ही लेना है हमें, ठीक है। और उसे बस हल्के हल्के हाथों से उसे हम मैदा मिक्स कर लेंगे और बस जो एक्सेस मैदा होगा ना उसे हम झाड़ लेंगे एक छन्नी की हेल्प से, ठीक है। और डिप करेंगे एकदम ठंडे ठंडे चिल्ड वाटर में, ठीक है। और उसके बाद ज़्यादा देर तक नहीं रखना, बस डिप करेंगे, उसके बाद निकालेंगे और फिर मैदे में डाल लेंगे। और अब यहाँ पे क्या करेंगे ना, बिल्कुल मसल मसल करके उसे एकदम प्रेस करके ज़ोर ज़ोर से प्रेस करना है। मैं अभी यहाँ पे हल्के हल्के हाथों से प्रेस करके दिखा रही हूँ, हल्के हाथों से बिल्कुल भी क्रम बन करके नहीं आएगा। आप देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए सही क्रम बन करके रेडी नहीं होगा हल्के हाथों से। अब मैं दोबारा से क्या करूँगी ना, इसे ज़ोर ज़ोर से प्रेस करूँगी। ये मैं आपको दिखाने के लिए बता रही हूँ यहाँ पे कि आप हल्के हाथों से प्रेस कीजिएगा तो क्या होगा और अगर ज़ोर ज़ोर हाथों से प्रेस कीजिएगा तो किस तरह से क्रम आएंगे, ठीक है। जब टाइट हाथों से प्रेस किया तो कितने अच्छे क्रम बन करके आए। एक और टिप्स बताऊंगी यहाँ पे। अब प्रेस करने के बाद मैदे को अच्छे से झाड़ लेना है और जो झाड़िएगा ना तो बहुत ज़ोर ज़ोर से थोड़ा हमें झाड़ना है, मतलब झटक झटक करके, थोड़ा तेज़ हाथों से झटकने से क्या होगा ना, वो जो क्रम है वो अच्छे से निकल करके आएगा, ठीक है। अब इतना ज़ोर से मत झटक दीजिएगा कि हमारे हाथ से पीसेस ही गायब हो जाए, ठीक है। इतनी तेज़ हमें झटकना है कि वो जो क्रम्स है वो अच्छे से निकल करके आए। जब आप देख रहे हैं मैदे से निकाल रही तो उतना अच्छा क्रम नहीं दिख रहा है, लेकिन कोटिंग दिख रही है। उसके बाद जब झटकेंगे तभी प्रॉपर क्रम्स बन करके रेडी होगा। और यहाँ पे प्लेटफॉर्म के हाल देखिए आप यहाँ पे। और जब मैं प्रोसेस कर रही थी ना chicken को मतलब कोटिंग करने का, तभी मैंने एकदम बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने ऑयल रख दिया था कढ़ाई में। और जब आपका जो ऑयल है ना अच्छे से गर्म हो जाए, बिल्कुल अच्छे से हीट होनी चाहिए, वरना क्या होगा ना अच्छे से chicken आपका नहीं पक पाएगा। और बिल्कुल मीडियम हाई फ्लेम पे, हाई नहीं बोली, मीडियम हाई, उस पर हम एक एक पीसेस करके हम डाल देंगे और फ्राई कर लेंगे पाँच से सात मिनट तक, ठीक है। पाँच से सात मिनट में बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा ये, ओके। और इतना ही रखिएगा जितनी आपकी कढ़ाई में एडजस्ट हो सके, ओवर क्राउड नहीं कीजिएगा वरना ऑयल का जो टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए अभी हम कुछ भी इसे टच नहीं करेंगे। जब 10 से 15 सेकंड के बाद इसे थोड़ा सा चम्मच से थोड़ा सा चला लेंगे, इसलिए ताकि जो चिपके हुए रहेंगे ना वो थोड़ा सा सेपरेट हो जाए, बस इतना ही करना है। उसके बाद जब थोड़ा जब गोल्डन ब्राउन हो जाए ना तो इसे हम फ्लिप कर देंगे। उसके बाद जब पूरे तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए, दूसरे साइड से भी अच्छे से पक जाएगा, तब हम इसे निकाल लेंगे, ठीक है। एक और बात फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और, और शेयर कीजिएगा अपने सभी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जो कुकिंग और बेकिंग से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं, जिन्हें कुकिंग का बहुत ही शौक है। तो मैं अपने चैनल पे कुकिंग और बेकिंग से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो डालती रहती हूँ। तो यहाँ पे देखिए गोल्डन ब्राउन यहाँ पे हो चुका है। छः से सात मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। बाकी डिपेंड करेंगे आपके chicken पे और आपके ऑयल के टेम्परेचर पे। टेम्परेचर बहुत ही अच्छे से मैनेज कीजिएगा। और ये देखिए दूसरा बैच भी हम यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। उसके बाद करते हैं सर्व। और आगे मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाऊंगी और कहीं जाइएगा मत, इसका मसाला भी बताऊंगी अभी, ठीक है। और ऑयल से निकालने के बाद बिल्कुल उसी टाइम पे ये मसाला उसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। और KFC में भी देखिएगा इसी तरह के मसाले ऊपर से डले होते हैं। और इसकी आवाज़ सुनिए अब आप। ऊपर से इतना क्रिस्पी, इतना क्रिस्पी और अंदर से इतना जूसी कि मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही सॉफ्ट है ये और इसके क्रम भी बहुत अच्छे आए। आगे मैं आपको दिखा रही हूँ। और अब आते हैं इसके मसाले की तरफ। तो पहले यहाँ पे देखिए हम लोग थोड़ा खा करके टेस्ट करके देख रहे हैं कितना अच्छा बना है। और यहाँ पे मैं टिफ़िन में नाजिद को भी भेज रही हूँ यहाँ पे उसका लंच, क्योंकि आज मैंने उसे लंच भी नहीं दिया था, इसलिए नाजिद को मैं भेजूँगी। मिक्सी का जो सबसे छोटा वाला जार आता है ना, तो वो ले लेंगे। उसमें हम क्या करेंगे ना, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून रेगुलर लाल मिर्च जो हम हमेशा खाते हैं, एक टीस्पून गार्लिक पाउडर, एक teaspoon onion powder, half teaspoon black pepper powder, एक टीस्पून ऑरिगेनो और एक टीस्पून आप यहाँ पे यूज़ कीजिएगा आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं होंगे तो चाट का मसाला ज़रूर से ऐड कीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और नमक एक टीस्पून, ठीक है। उन सभी मसालों को मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिएगा फ्रेंड। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था कि मैं आपसे ये रेसिपी शेयर करूँ, लेकिन जब मैंने ये मसाला बना करके रेडी किया ना, ट्रस्ट मी फ्रेंड, मैं मजबूर हो गई, सच में मैं मजबूर हो गई कि मैं आप सबसे शेयर करूँ ये चीज़ें। तभी तो ये देखिए मसाला बनाने की रेसिपी मैं आपसे नहीं शेयर कर पाई मतलब वीडियो में, लेकिन मैंने आपको बता दिया, बिल्कुल अच्छे से बताया। इसी तरह से आप एक बार ट्राई कीजिए, मसाला बनाइए, पाउडर मसाले ही होने चाहिए अच्छे से ग्राइंड करके, तब आप उस पर आप रेसिपी बनाइए, कितना अच्छा रिजल्ट आएगा, उसके बाद आप मुझसे शेयर कीजिए, ठीक है। इस मसाले को आप दो तीन जगह पे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पॉपकॉर्न भी बनाइएगा KFC का तो उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं, बर्गर में भी आप जो उसके ऊपर टिक्की बनाइएगा उसके ऊपर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत अच्छे से ये वर्क करेगा। और मैं इसलिए मजबूर हो गई, मैंने पहले से बना करके जो रखा था, तो जब मैंने ये टेस्ट किया ना मुझे इतना अच्छा लगा, तो मैंने बोला चलो आप सबसे शेयर किया जाए ये रेसिपी। और इसी तरह के धमाकेदार रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और इस मसाले का नाम क्या है, ये पेरी पेरी मसाला बन करके रेडी हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आएगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, love you all, take care, bye bye.